दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं anuragchaudhari। दोस्तों मार्गदर्शन एनसीईआरटी श्रृंखला में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे दसवीं कक्षा के नागरिक शास्त्र या राजनीति विज्ञान का पहला अध्याय जो है सत्ता की साझेदारी। दोस्तों इस अध्याय में हम वियतनाम और श्रीलंका के उदाहरणों के द्वारा ये समझने का प्रयास करेंगे कि सत्ता क्या होती है, उसकी साझेदारी या उसका विभाजन किस प्रकार से होता है, इसके बारे में। तो आइए शुरू करते हैं दसवीं कक्षा के एनसीईआरटी नागरिक शास्त्र का पहला अध्याय सत्ता की साझेदारी। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि लोकतांत्रिक व्यवस्था जो होती है उसमें सत्ता की संपूर्ण शक्ति किसी एक अंग में सीमित नहीं होती है। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच पूरी समझ के साथ सत्ता को विकेंद्रित किया जाता है और ये लोकतंत्र के कामकाज के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों बेल्जियम और श्रीलंका के उदाहरणों के आधार पर हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि विभिन्न लोकतांत्रिक शासन पद्धतियों में सत्ता के बंटवारे की मांग किस प्रकार से की जाती है और उसको किस तरह से निपटाया जाता है। और बेल्जियम और श्रीलंका की ये घटनाएँ हमें ये समझने में मदद देंगी कि आखिर लोकतंत्र में सत्ता के बंटवारे की ज़रूरत क्यों होती है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं पृष्ठभूमि बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में। दोस्तों बेल्जियम जो है आप जानते हैं कि ये यूरोप का एक छोटा सा देश है। क्षेत्रफल में हमारे हरियाणा राज्य से भी छोटा होगा और इसकी सीमाएं फ्रांस, नीदरलैंड, जर्मनी और लग्जमबर्ग से लगती हैं। इसकी आबादी एक करोड़ से थोड़ी अधिक है, यानी हरियाणा की आबादी से करीब आधी। और इस छोटे से देश के समाज की जाति बनावट बहुत जटिल है। देश की कुल आबादी का उनसठ प्रतिशत हिस्सा फ्लेमिश इलाके में रहती है, जो कि डच भाषा बोलते हैं। चालीस प्रतिशत लोग जो है वो बेलोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं। शेष एक फीसदी लोग जर्मन बोलते हैं। और बेल्जियम की राजधानी आप जानते हैं कि ब्रुसेल्स है। ब्रुसेल्स के अस्सी फीसदी लोग फ्रेंच बोलते हैं और बीस फीसदी लोग डच भाषा बोलते हैं। दोस्तों बेल्जियम में जो फ्रेंच भाषी हैं, अल्पसंख्यक फ्रेंच भाषी लोग तुलनात्मक रूप से ज़्यादा समृद्ध और ताकतवर रहे हैं और बाद में जाकर आर्थिक विकास और शिक्षा का लाभ पाने वाले डच भाषी लोगों को इस स्थिति से नाराज़गी थी। और इसके चलते बेल्जियम में हुआ ये कि उन्नीस सौ पचास और उन्नीस सौ साठ के दशक में फ्रेंच और डच बोलने वाले समूहों के बीच में तनाव बढ़ने लगा है और इन समुदायों के टकराव का सबसे तीखा रूप ब्रुसेल्स में दिखाई दिया, जहां एक विशेष तरह की समस्या थी। डच बोलने वाले लोग संख्या के हिसाब से अपेक्षाकृत ज़्यादा थे, लेकिन धन और समृद्धि के मामले में कमज़ोर और अल्पमत थे।
दोस्तों, यही इसी तरह के पैटर्न की सेम समस्या श्रीलंका में भी उत्पन्न हुई। श्रीलंका एक छोटा सा द्वीपीय देश है और ये तमिलनाडु के दक्षिण तट से कुछ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसकी आबादी करीब दो करोड़ है, यानी हरियाणा के बराबर। और दक्षिण एशिया के अन्य देशों की तरह श्रीलंका की आबादी में भी कई जाति समूहों के लोग रहते हैं। सबसे प्रमुख सामाजिक समूह श्रीलंका में सिंहली का है। सिंहल लोग हैं या सिंहली भाषा बोलते हैं। इनकी आबादी कुल जनसंख्या की चौहत्तर फीसदी है, यानी दो तिहाई लोग सिंहली हैं। और उसके बाद तमिलों का नंबर आता है, जिनकी आबादी कुल जनसंख्या में अट्ठारह फीसदी है। तमिलों में दो समूह हैं, तमिलों के दो समूह हैं, एक श्रीलंकाई मूल के और दूसरे जो हैं हिंदुस्तानी तमिल, जो औपनिवेशिक शासनकाल में बागानों में काम करने के लिए भारत से लाए गए लोगों की संतान हैं। मौजूदा श्रीलंका के नक्शे पर जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि तमिल मुख्य रूप से उत्तर और पूर्वी प्रांतों में आबाद हैं और सिंहली भाषी लोग बौद्ध हैं, जबकि तमिल भाषी लोगों में कुछ हिंदू हैं और कुछ मुसलमान हैं। श्रीलंका की आबादी में ईसाई लोगों का हिस्सा सात फीसदी है और वे सिंहली और तमिल दोनों भाषाएं बोलते हैं। दोस्तों, स्थिति कहाँ पे ख़राब होती है, अब ज़रा सोचिए कि ऐसी स्थिति में क्या हो सकता था। बेल्जियम में डच भाषी लोग अपनी बड़ी संख्या के बल पर फ्रेंच भाषी और जर्मन भाषी लोगों पर अपनी इच्छाएं थोप सकते थे। इससे उनके बीच की लड़ाई और बढ़ जाती और संभव ये था कि इससे देश बंट जाता और ब्रुसेल्स पर दोनों पक्ष अपना अपना दावा ठोकते। श्रीलंका में जैसा कि जानते हैं सिंहली आबादी बहुत अधिक है, उसका बहुमत है और वे लोग मुल्क में अपनी मनमानी चला सकते थे। और लेकिन हुआ क्या, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले यहाँ पर इस मानचित्र में हम बेल्जियम के बारे में जान लेते हैं। बेल्जियम, यहाँ पर देखिए ये बेल्जियम का मैप दिया गया है। बेल्जियम के विभिन्न समुदाय और क्षेत्रों को दिखाया गया है। ये वाला एरिया जो सेंटर में है यहाँ पर ये ब्रुसेल्स है, राजधानी क्षेत्र। उत्तर का जो, जो है पीले कलर में, येलो कलर में जो दिया गया है ये फ्लेमिश लोग हैं। काफ़ी बड़ी संख्या में ये फ्लेमिश लोगों का है जो कि डच भाषा बोलते हैं। रेड कलर में जो दक्षिणी बेल्जियम दिया गया है ये बेलोन और फ्रेंच भाषी हैं, ये वाला हिस्सा। इसके अलावा ये थोड़ा सा हिस्सा जो है यहाँ पर देखिए पूर्वी भाग में, ये आपका जर्मन भाषी लोग हैं। तो यहाँ पर देखिए कुल मिलाकर जो इसका जातीय जो समीकरण है या जातीय जिस प्रकार से यहाँ पर बंटवारा हुआ है, उत्तरी भाग में फ्लेमिश लोग हैं, दक्षिणी भाग में बेलोन या फ्रेंच भाषी लोग हैं और इसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं, बहुत कम संख्या जर्मन भाषा भाषी की है।
दोस्तों, एक शब्द आता है एथनिक या जातीय क्या होता है, तो इसके बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों, ऐसा सामाजिक विभाजन जिसमें हर समूह अपनी संस्कृति को अलग-अलग मानता है, यानी वह साझी संस्कृति पर आधारित सामाजिक विभाजन है और किसी भी जातीय समूह के सभी सदस्य मानते हैं कि उनकी उत्पत्ति समान पूर्वजों के रूप में हुई है और इसी कारण उनकी शारीरिक बनावट और संस्कृति एक जैसी है। जरूरी नहीं कि ऐसे समूह के सदस्य किसी एक धर्म के मानने वाले हों या उनकी राष्ट्रीयता एक हो। तो बेल्जियम के बारे में आपने जान लिया। श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद जानते हैं। दोस्तों, 1948 में श्रीलंका एक स्वतंत्र राष्ट्र बना और सिंहली समुदाय के नेताओं ने अपनी बहुसंख्या के बल पर शासन पर प्रभुत्व जमाना चाहा। इस वजह से हुआ ये कि लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित सरकार ने सिंहली समुदाय की प्रभुता कायम करने के लिए अपनी बहुसंख्यक परस्ती के तहत कई कदम उठाए। बहुसंख्यक क्या होता है दोस्तों? बहुसंख्यकवाद ये है कि अगर कोई समुदाय बहुसंख्यक है तो वो अपने मनचाहे ढंग से देश का शासन कर सकता है और इसके लिए वो अल्पसंख्यक समुदाय की ज़रूरत या इच्छाओं की अवहेलना या उनका दमन कर सकता है। लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। 1956 में एक कानून बनाया गया जिसके तहत तमिल को दरकिनार करके सिंहली को एकमात्र राजभाषा घोषित किया गया। विश्वविद्यालयों और सरकारी नौकरियों में सिंहलियों को प्राथमिकता देने की नीति अपनाई गई और नए संविधान में ये प्रावधान भी किया गया कि सरकार बौद्ध मत को संरक्षण और बढ़ावा देगी। एक एक करके आए इन सरकारी फैसलों ने श्रीलंकाई तमिलों की नाराजगी और शासन को लेकर उसमें बेगानापन बढ़ा दिया। तमिलों ने ये मान लिया कि उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है और उनको ये लगने लगा कि बौद्ध धर्मावलंबी जो सिंहली के नेतृत्व वाली सारी राजनीतिक पार्टियां उनकी भाषा और संस्कृति को लेकर असंवेदनशील हैं, उनकी इच्छाओं का कोई ध्यान नहीं रखा जाता है और उन्हें लगने लगा कि संविधान और सरकार की नीतियां उन्हें समान राजनीतिक अधिकारों से वंचित कर रही हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि नौकरियों और फायदे के अन्य कामों में भी उनके साथ असमानता और भेदभाव का व्यवहार होता था और उनके हितों की अनदेखी की जा रही है। परिणाम ये हुआ कि जो तमिल और सिंहली समुदाय थे उनके संबंध बिगड़ते चले गए। यहाँ पर देखिए, ये श्रीलंका का मैप है दोस्तों, और श्रीलंका के जातीय समुदाय को आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े मात्रा में ये जो येलो कलर से दिखाया गया है ये सिंहली हैं, ये संख्या में अधिक हैं। दूसरा जो रेड कलर में तटीय क्षेत्रों में जो दिखाया गया है रेड कलर में दोस्तों, ये जो हैं ये श्रीलंकाई तमिल हैं, जो यहाँ पर श्रीलंकाई तमिल हैं किनारे किनारे पूर्वी क्षेत्र में इसके। इसके अलावा भारतवंशी तमिल यहाँ पर हैं, थोड़े बहुत क्षेत्रों में हैं।
इसके बाद जो ये डॉटेड ये एरिया है ये मुसलमानों को दर्शाता है। तो श्रीलंका में एक तरह से सिंहली सर्वाधिक मात्रा में, उससे ज़्यादा श्रीलंकाई समूह और उससे कम भारतवंशी तमिल थे। और स्थिति ऐसी बन गई थी कि श्रीलंका में जो जातीय समूह थे उन्होंने अपने आप को एक दूसरे से अलग मानना शुरू कर दिया था। दोस्तों, श्रीलंकाई तमिल जो थे उन्होंने अपनी राजनीतिक पार्टी बनाई और तमिल को राजभाषा बनाने, क्षेत्रीय स्वायत्तता हासिल करने और शिक्षा और रोजगार में समान अवसर की मांग को लेकर संघर्ष किया। लेकिन तमिलों की आबादी वाले इलाकों की स्वायत्तता की उनकी मांगों को लगातार नकारा गया। 1980 के दशक तक उत्तर पूर्वी श्रीलंका में स्वतंत्र तमिल इलम यानी एक सरकार बनाने की मांग को लेकर अनेक राजनीतिक संगठन बने। श्रीलंका में दो समुदायों के बीच पारस्परिक अविश्वास जो था उसने एक टकराव का रूप ले लिया और ये टकराव गृह युद्ध में परिणत हुआ। परिणाम क्या हुआ कि दोनों पक्षों के हजारों लोग मारे जा चुके थे, उनके परिवार अपने मुल्क में भागकर शरणार्थी बन गए हैं। इससे भी कई गुना ज़्यादा लोगों की रोजी रोटी चौपट हो गई है। और दोस्तों, हमारे देशों के आर्थिक विकास, शिक्षा और स्वास्थ्य के मामले में श्रीलंका का रिकॉर्ड सबसे अच्छा है, लेकिन वहाँ गृह युद्ध से मुल्क के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक जीवन में काफ़ी परेशानियाँ हुई हैं। और ये जो तमिल और सिंहलियों के बीच जो संघर्ष था, 2009 में जाकर इस गृह युद्ध का अंत हो पाया। अब आइए देखते हैं बेल्जियम की समझदारी। बेल्जियम ने क्या कदम उठाया। दोस्तों, बेल्जियम के जो नेता थे श्रीलंका से अलग रास्ता उन्होंने अपनाया। उन्होंने क्षेत्रीय अंतर और सांस्कृतिक विविधता को स्वीकार किया। 1970 और उन्नीस सौ तिरानवे के बीच उन्होंने अपने संविधान में चार संशोधन सिर्फ इस बात के लिए किया कि देश में रहने वाले किसी भी आदमी को बेगानेपन का एहसास न हो और सभी मिलजुल कर रह सकें। उन्होंने इसके लिए जो व्यवस्था अपनाई वो बहुत ही कल्पनाशील है और कोई देश ऐसा नहीं कर पाया। बेल्जियम के मॉडल विशेष जानकारी के लिए आप देख सकते हैं कि कुछ मुख्य बातें इस तरह से हैं कि संविधान में इस बात का स्पष्ट प्रावधान है कि केंद्रीय सरकार में डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या समान रहेगी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है। कुछ विशेष कानून तभी बन सकते हैं जब दोनों भाषाई समूह के सांसदों का बहुमत उसके पक्ष में होगा और एक समुदाय के लोग एक तरफा फैसला नहीं कर सकते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात ये बेल्जियम के संविधान की कि केंद्र सरकार की अनेक शक्तियां देश के दो इलाकों की क्षेत्रीय सरकारों को सुपुर्द कर दी गई हैं, यानी राज्य सरकारें केंद्रीय सरकार के अधीन नहीं हैं।
और तीसरी बात कि ब्रुसेल्स में अलग सरकार है और इसमें दोनों समुदायों का समान प्रतिनिधित्व है। फ्रेंच भाषी लोगों ने ब्रुसेल्स में समान प्रतिनिधित्व के इस प्रस्ताव को स्वीकार किया क्योंकि डच भाषी लोगों ने केंद्रीय सरकार में बराबरी का प्रतिनिधित्व स्वीकार किया था। तो बेल्जियम में देखिए किस तरह से व्यवस्था अपनाकर, व्यवस्था बनाकर दोनों यानी फ्रेंच और डच भाषा भाषी समूहों के बीच किस तरह से समन्वय और संतुलन बनाने का प्रयास किया गया। दोस्तों, गृह युद्ध या सिविल वार क्या होता है? तो किसी मुल्क में या देश में सरकार विरोधी समूहों की हिंसक लड़ाई ऐसा रूप ले ले कि वह युद्ध जैसा लगने लगे तो उसको गृह युद्ध कहा जाता है। दोस्तों, ये बेल्जियम की एक बस्ती का पता यहाँ दिए गए फोटोग्राफ में अंकित है और गौर किए करें कि स्थान का नाम और दिशा की जानकारी दो भाषाओं फ्रेंच और डच भाषा में दी गई है। तो किस तरह से बेल्जियम में दोनों भाषाई समुदायों ने समन्वय स्थापित किया। इसके अलावा बेल्जियम में केंद्रीय और राज्य सरकारों के अलावा तीसरे स्तर, स्तर की भी सरकार काम करती है, यानी सामुदायिक सरकार, और इस सरकार का चुनाव एक भाषा बोलने वाले लोग करते हैं। डच, फ्रेंच और जर्मन बोलने वाले समुदाय के लोग चाहे वे जहां भी रहते हों इस सामुदायिक सरकार को चुनते हैं और इस सरकार को संस्कृति, शिक्षा और भाषा जैसे मामलों पर निर्णय लेने का अधिकार है। दोस्तों, आपको बेल्जियम का मॉडल कुछ जटिल लग सकता है। निश्चित रूप से ये जटिल है खुद बेल्जियम में रहने वालों लोगों के लिए भी, लेकिन ये व्यवस्था बहुत सफल रही है। इससे मुल्क में गृह युद्ध की आशंका पर विराम लग गया, वरना गृह युद्ध की स्थिति में बेल्जियम भाषा के आधार पर दो टुकड़ों में बट गया होता। जब अनेक यूरोपीय देशों ने साथ मिलकर यूरोपीय संघ बनाने का फैसला किया तो ब्रुसेल्स को उसका मुख्यालय भी चुना गया। देखिए, यहाँ पर बेल्जियम में स्थित यूरोपीय संसद का चित्र यहाँ पर देख सकते हैं आप। दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है श्रीलंका और बेल्जियम की ये दो घटनाएं, हमें इनसे क्या पता चलता है? आप जानते हैं कि दोनों ही देश लोकतांत्रिक हैं, फिर भी सत्ता की साझेदारी को सवाल को उन्होंने अलग-अलग ढंग से निपटाने की कोशिश किया। बेल्जियम के नेताओं को लगा कि विभिन्न समुदाय और क्षेत्रों की भावनाओं का आदर करने पर ही देश की एकता संभव है और इस एहसास के चलते दोनों पक्ष सत्ता में साझेदारी करने पर सहमत हुए। श्रीलंका में ठीक उल्टा रास्ता अपनाया गया। इससे ये पता चलता है कि अगर बहुसंख्यक समुदाय या जिनकी संख्या अधिक है दूसरों पर प्रभुत्व कायम करने और सत्ता में उनको हिस्सेदार न बनाने का फैसला करता है तो देश की एकता संकट में पड़ सकती है। ये बेल्जियम और श्रीलंका के अनुभवों के आधार पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए जर्मन इंजीनियरिंग का बेहतरीन नमूना, ये एक कार्टून का चित्र दिया गया है। कार्टून में जर्मनी की एक समस्या का संकेत किया गया है। यहाँ क्रिश्चियन डेमोक्रेटिक पार्टी और सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी नामक दो बड़ी पार्टियों की गठबंधन सरकार।
ऐतिहासिक रूप से दोनों पार्टियां एक दूसरे की प्रतिस्पर्धी रही हैं। सन 2005 के चुनाव में इन दोनों में से किसी को अपने बूते बन, सरकार बनाने लायक बहुमत नहीं मिला, इसलिए इन्हें गठबंधन सरकार बनानी पड़ी। दोनों दल विभिन्न नीतिगत मामलों पर अलग-अलग फैसला लेते हैं, फिर भी साथ मिलकर सरकार चला रहे हैं। जर्मनी की संसद के बारे में और जानकारी आप W W W Bund Bundestag dot D E dot in से ले सकते हैं। दोस्तों, सत्ता की साझेदारी क्यों जरूरी है, ये जानना बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, सत्ता के बंटवारे के पक्ष में दो तरह के तर्क दिए जा सकते हैं। पहला क्या है? पहला ये है कि सत्ता का बंटवारा ठीक है क्योंकि इससे विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच टकराव का अंदेशा कम हो जाता है। चूँकि सामाजिक टकराव आगे चलकर हिंसा और राजनीतिक अस्थिरता का रूप ले लेता है, इसलिए सत्ता में हिंसा दे देना राजनीतिक व्यवस्था के स्थायित्व के लिए अच्छा है। और सत्ता में हिस्सा देना, बहुसंख्यक समुदाय की इच्छा को बाकी सभी पर थोपना तात्कालिक तौर पर लाभकारी लग सकता है, लेकिन आगे चलकर यह देश की अखंडता के लिए जो है हानिकारक हो सकता है। बहुसंख्यकों का आतंक सिर्फ अल्पसंख्यकों के लिए परेशानी पैदा नहीं करता, बल्कि वह बहुसंख्यकों के लिए भी बर्बादी का कारण बन सकता है। सत्ता का बंटवारा लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए ठीक है। इसके पक्ष में एक और बात कही जा सकती है सत्ता के बंटवारे की बात की सत्ता की साझेदारी दरअसल लोकतंत्र की आत्मा है। लोकतंत्र का मतलब ही होता है कि जो लोग इस शासन व्यवस्था के अंतर्गत हैं उनके बीच सत्ता को बांटा जाए और ये लोग इसी ढर्रे से रहें। इसलिए वैध सरकार वही है जिसमें अपनी भागीदारी के माध्यम से सभी समूह शासन व्यवस्था से जुड़ते हैं। दोस्तों, इन दो तर्कों में से एक को हम युक्तिपरक और दूसरे को नैतिक तर्क कह सकते हैं। युक्तिपरक या समझदारी का तर्क लाभकर परिणामों पर जोर देता है, जबकि नैतिक तर्क सत्ता के बंटवारे के अंतर्भूत महत्व को बताता है। युक्तिपरक क्या होता है? तो दोस्तों, लाभ हानि का सावधानीपूर्वक हिसाब लगाकर किया जाने वाला फैसला, पूरी तरह से नैतिकता पर आधारित फैसला अधिकतर इसके उल्टा होता है। दोस्तों, एनिते बेल्जियम के उत्तरी इलाके में एक डच माध्यम के स्कूल में पढ़ती है। फ्रेंच बोलने वाले उसके अनेक स्कूली साथी चाहते हैं कि पढ़ाई फ्रेंच में हो। सेल्वी श्रीलंका की राजधानी कोलंबो में एक स्कूल में पढ़ती है। वह और उसके स्कूल के बहुत से दोस्त तमिल भाषी हैं और इनके माता-पिता का माध्यम तमिल ही है। कौन सी सरकार एनितो और सेल्वी के माता-पिता की इच्छा पूरी कर सकती है? किसे सफलता मिलने की संभावना अधिक है और क्यों? तो यहाँ पे आप उदाहरण से देख सकते हैं जिस तरह का निर्णय बेल्जियम में लिया गया था, तो ऐसे पता चलता है कि बेल्जियम सरकार में जो है बच्चों के माता-पिता की इच्छा बेल्जियम सरकार आसानी से पूरी कर सकती है। यहाँ पर देखिए एक कहानी है खलील की उलझन। दोस्तों, जैसा कि होता आया है, इस बार भी विक्रम रात की खामोशी में अपनी मोटरसाइकिल चलाए जा रहा था और बेताल उसकी पीठ पर बैठा हुआ था। हमेशा की तरह इस बार भी यह सोचकर कि कहीं विक्रम को नींद न आ जाए, बेताल ने कहानी सुनाना शुरू किया। कहानी कुछ ऐसे थी। बेरूत शहर में खलील नाम का आदमी रहता था। उसके माँ बाप अलग अलग समुदाय के थे। उसके पिता आर्थोडॉक्स ईसाई थे तो माँ सुन्नी मुसलमान थी। आधुनिक शहर के लिए ये कोई अनूठी बात नहीं थी। लेबनान में अलग अलग समुदाय के लोग रहते थे और राजधानी बेरूत में भी बस जाते थे। वे साथ रहते थे, मेल जोल होता था, पर गृह युद्ध में एक दूसरे से लड़ते भी थे। खलील का एक चाचा ऐसी ही लड़ाई में मारा गया था। गृह युद्ध की समाप्ति के बाद लेबनान के सारे नेता मिलकर बैठे और विभिन्न समुदायों के बीच सत्ता के बंटवारे के कुछ बुनियादी नियमों पर सहमत हुए। इन नियमों के अनुसार तय हुआ कि देश का राष्ट्रपति मेरोनाइट पंथ का और कैथोलिक ही होना चाहिए। सिर्फ सुन्नी मुसलमान ही प्रधानमंत्री हो सकता है। उप प्रधानमंत्री का पद आर्थोडॉक्स ईसाई और संसद के अध्यक्ष का पद शिया मुसलमान के लिए तय हुआ। इस समझौते के अनुसार आगे से ईसाई फ्रांस से संरक्षण की मांग नहीं करेंगे और मुसलमान भी पड़ोसी सीरिया के साथ एकीकरण की मांग छोड़ने पर सहमत हुए। जब ईसाइयों और मुसलमानों के बीच ये समझौता हुआ था तब दोनों की आबादी लगभग बराबर थी। बाद में मुसलमान स्पष्ट रूप से बहुमत में आ गए, पर दोनों पक्ष अभी भी उसी समझौते का आदर करते हुए उसे मान रहे हैं। खलील को समझौते में बड़ी गड़बड़ी लगती है। वह राजनीतिक महत्वाकांक्षा वाला लोकप्रिय व्यक्ति है, लेकिन मौजूदा व्यवस्था के रहते वह सबसे बड़े पद पर पहुंच ही नहीं सकता। वह न तो माँ के धर्म को मानता है न ही पिता को। असल में वह चाहता ही नहीं कि उसे किसी धर्म से जोड़कर पहचाना जाए। उसे समझ में नहीं आता कि लेबनान के अन्य सामान्य लोकतंत्रों की तरह क्यों नहीं चलता है। उसका कहना है कि सिर्फ चुनाव कराइए, हर किसी को चुनाव लड़ने की आज़ादी दीजिए और जिसे सबसे ज़्यादा वोट मिले वो राष्ट्रपति बन जाए, भले ही वो किसी समुदाय का हो। लेकिन उसके जिन बुजुर्गों ने ये गृह युद्ध देखा है उनका कहना है कि मौजूदा व्यवस्था ही शांति की सबसे अच्छी गारंटी है। अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई थी कि वे टीवी टावर के पास आ पहुंच गए। यहाँ वे रुक सकते थे। बेताल ने जल्दी से कहानी ख़त्म की और अपना सवाल विक्रम से पूछा, अगर आपको लेबनान का कानून फिर से लिखने का अधिकार होता तो आप क्या करते? क्या आप पुरानी व्यवस्था ही चलने देते या आप कुछ नया करते? बेताल विक्रम को और बीच में हुए समझौते को दोहराना नहीं भूला। अगर आपके दिमाग में स्पष्ट जवाब है और आप किसी को फिर नहीं बताते तो आपकी मोटरसाइकिल जाम हो जाएगी और आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। क्या आप बेचारे विक्रम के बेताल को बेताल के सवाल का जवाब देने में मदद कर सकते हैं? तो देखिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण है सत्ता के साझेदारी के रूप को समझना। दोस्तों, राजनीतिक सत्ता का बंटवारा नहीं किया जा सकता है। इसी धारणा के विरुद्ध सत्ता की साझेदारी का विचार सामने आया था। लंबे समय से यही मान्यता चली आ रही थी कि सरकार की सारी शक्तियां एक व्यक्ति या किसी खास स्थान पर रहने वाले व्यक्ति समूह के हाथ में रहनी चाहिए। अगर फैसले लेने की शक्ति बिखर गई तो तुरंत फैसले लेना और उन्हें लागू करना संभव नहीं होगा। लेकिन लोकतंत्र का एक बुनियादी सिद्धांत है कि जनता ही सारी राजनीतिक शक्ति का स्रोत होती है। आप जानते हैं कि लोकतंत्र में जनता ही जो है सत्ता का प्रमुख स्रोत होती है, लेकिन होता ये है कि लोग स्वशासन की संस्थाओं के माध्यम से अपना शासन चलाते हैं। एक अच्छे लोकतांत्रिक शासन में समाज के विभिन्न समूहों और उनके विचारों को उचित सम्मान दिया जाता है और सार्वजनिक नीतियां तय करने में सबकी बातें शामिल होती हैं। इसलिए उसी लोकतांत्रिक शासन को अच्छा माना जा सकता है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा नागरिकों को राजनीतिक सत्ता में हिस्सेदार बनाया जाए। दोस्तों, आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सत्ता की साझेदारी के अनेक रूप हो सकते हैं। इनको कुछ उदाहरणों के आधार पर समझा जा सकता है। जैसे पहला है कि शासन के विभिन्न अंग। आप जानते हैं कि शासन के तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। इनके बीच सत्ता का बंटवारा रहता है। हमें इसे हम सत्ता का क्षैतिज वितरण कहेंगे क्योंकि इसमें सरकार के विभिन्न अंग एक ही स्तर पर रहकर अपनी शक्ति का उपयोग करते हैं। ऐसे बंटवारे से ये निश्चित हो जाता है कि किसी भी एक अंग सत्ता का असीमित उपयोग नहीं कर सकता, हर अंग दूसरे पर अंकुश रखता है। इससे विभिन्न संस्थाओं के बीच सत्ता का संतुलन बनता है। लोकतांत्रिक संस्थाओं के बारे में आप पढ़ चुके हैं कि हमारे देश में कार्यपालिका सत्ता का उपयोग करती है। ये जरूर है कि संसद के अधीन वो कार्य करती है। न्यायपालिका की नियुक्ति कार्यपालिका करती है, लेकिन न्यायपालिका ही कार्यपालिका पर और विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों पर अंकुश रखती है। इस व्यवस्था को नियंत्रण और संतुलन यानी चेक एंड बैलेंस सिस्टम भी कहा जाता है। दूसरी बात यह है कि सत्ता के बीच भी विभिन्न स्तरों पर सत्ता का बंटवारा हो सकता है। जैसे पूरे देश के लिए एक सामान्य सरकार हो, फिर प्रांत या क्षेत्रीय स्तर पर अलग-अलग सरकार रहे। पूरे देश के लिए चलने वाली ऐसी सामान्य सरकार को अक्सर संघ या केंद्र सरकार कहते हैं और प्रांत स्तर या क्षेत्रीय स्तर पर सरकारों को जगह-जगह अलग नामों से पुकारा जाता है। भारत में हम इन्हें राज्य सरकार कहते हैं। तो एक संघ सरकार हो गया, एक जो है राज्य सरकार हो गया। हर देश में बंटवारा ऐसा ही नहीं है। कई देशों में प्रांतीय या क्षेत्रीय सरकारें नहीं हैं, लेकिन हमारी तरह जिन देशों में ऐसी व्यवस्था है वहाँ के संविधान में इस बात का स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच सत्ता का बंटवारा किस तरह से होगा। बेल्जियम में ये काम हुआ है पर श्रीलंका में नहीं हुआ। राज्य सरकारों से नीचे के स्तर की सरकारों के लिए भी ऐसी ही व्यवस्था हो सकती है और नगर पालिका और पंचायतें ऐसी ही इकाइयाँ हैं। उच्चतर और निम्नतर स्तर की सरकारों के बीच सत्ता के ऐसे बंटवारे को ऊर्ध्वाधर वितरण कहा जाता है। और तीसरी बात यह कि सत्ता का बंटवारा विभिन्न सामाजिक समूहों में हो सकता है, जैसे भाषाई समूह, धार्मिक समूह। बेल्जियम में सामुदायिक सरकार इस व्यवस्था का एक अच्छा उदाहरण है और कुछ देशों के संविधान और कानून में इस बात का प्रावधान है कि सामाजिक रूप से कमजोर समुदाय और महिलाओं को विधायिका और प्रशासन में हिस्सेदारी दी जाए। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण होता है सत्ता की साझेदारी। चौथा जो प्रकार है वो सत्ता का बंटवारे का ऐसा रूप है जिसमें विभिन्न प्रकार के दबाव समूह और आंदोलनों द्वारा सरकार को प्रभावित और नियंत्रित करने के तरीके से भी लक्ष्य किया जा सकता है। लोकतंत्र में लोगों के सामने सत्ता के दावेदारों के बीच चुनाव का विकल्प जरूर रहना चाहिए। समकालीन लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में यह विकल्प विभिन्न पार्टियों के रूप में उपलब्ध होता है। पार्टियां सत्ता के लिए आपस में प्रतिस्पर्धा करती हैं। पार्टियों की यह आपसी प्रतिद्वंद्विता ही प्रतिद्वंदिता ही इस बात को सुनिश्चित कर देती है कि सत्ता एक व्यक्ति या समूह के हाथ में न रहे। यह एक बड़ी समयावधि पर गौर करें तो पाएंगे कि सत्ता बारी-बारी से अलग-अलग विचारधारा और सामाजिक समूहों वाली पार्टियों के हाथ आती जाती रहती है। इसे सत्ता का स्थानांतरण या एक बार सत्ता की भागीदारी एकदम प्रत्यक्ष दिखती है, क्योंकि दो या अधिक पार्टियां मिलकर चुनाव लड़ती हैं या सरकार का गठन करती हैं। लोकतंत्र में हम व्यापारी, उद्योग, किसान, औद्योगिक मजदूर जैसे कई संगठित हित समूहों को भी सक्रिय देखते हैं। सरकार की विभिन्न समितियों में सीधी भागीदारी करके या नीतियों पर अपने सदस्य वर्ग के लाभ के लिए दबाव बनाकर ये समूह भी सत्ता में भागीदारी करते हैं। और आगे इस अध्याय में आगे हम इसके बारे में विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, सत्ता के बंटवारे के कुछ उदाहरण आप जान सकते हैं। जैसे बम्बई उच्च न्यायालय ने महाराष्ट्र सरकार को आदेश दिया कि तत्काल कार्रवाई करे और मुंबई के सात अनाथालयों के 2000 बच्चों के रख रखाव में सुधार करे। दूसरी बात यह कि कनाडा के ओंटेरियो प्रांत की सरकार ने वहां के मूल निवासी समुदाय के साथ जमीन के दावों पर निपटारा करने की सहमति दे दी और स्थानीय मामलों के लिए जवाबदेह मंत्री ने घोषणा की कि सरकार मूल समुदाय के साथ पारस्परिक सम्मान और सहयोग की भावना से काम करेगी। रूस में दो प्रभावशाली राजनीतिक पार्टियों the Union on Right Forces और लिबरल याब्लोको मूवमेंट ने एक मजबूत दक्षिणपंथी गठबंधन के निर्णय बनाने के लिए अपने संगठनों का विलय किया और इनका प्रस्ताव है कि अगले संसदीय चुनाव में हम उम्मीदवारों की साझा सूची बनाएंगे। और देखिए, सत्ता के बंटवारे का उदाहरण यहाँ पे नाइजीरिया में दिखा कि विभिन्न प्रांतों के वित्त मंत्रियों ने एकजुट होकर मांग की है कि संघीय सरकार अपनी आमदनी के स्रोतों को घोषित करे। वे ये भी जानना चाहते हैं कि विभिन्न प्रांतों के बीच राजस्व का बंटवारा किस आधार पर होता है। तो दोस्तों ये था दसवीं कक्षा के राजनीति विज्ञान यानी नागरिक शास्त्र का पहला अध्याय सत्ता की साझेदारी। दोस्तों यहाँ पर एक कार्टून है, सत्ता की बागडोर किसके हाथ में होनी चाहिए। ये ओले जॉनसन स्वीडन केगल कार्टून में 25 फरवरी 2005 को छपा था। 2005 में रूस में कुछ नए कानून बने हैं और इन कानूनों को बनाकर रूस के राष्ट्रपति को कुछ और शक्तियां सौंपी गई हैं और इसी वक्त अमेरिकी राष्ट्रपति ने रूस का दौरा किया था। ऊपर दिए गए कार्टून के अनुसार लोकतंत्र और सत्ता के केंद्रीकरण में क्या संबंध है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसकी कुल मिलाकर इस चित्र में यहाँ पर ये दिखाया गया है व्यंग्यात्मक रूप से। यहाँ पर पुतिन और बुश हैं, एक रथ पर सवार हैं, डेमोक्रेसी के रथ पर सवार हैं और व्लादिमीर से बुश कहते हैं कि सत्ता की बागडोर केवल हमारे हाथ में रहे। तो कुल मिलाकर ये ये चीज़ प्रदर्शित करता है कि लोकतंत्र के नाम पर भी कुछ लोग अपनी व्यक्तिगत हितों और संकीर्ण स्वार्थों के लिए सत्ता की संपूर्ण शक्तियां अपने हाथ में केंद्रित करके शक्तिशाली या अति सत्ताधारक बन सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।